मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal news live. T twenty विश्व कप से पहले भारतीय क्रिकेट टीम की आखिरी टी ट्वेंटी सीरीज अफगानिस्तान के साथ है। 11 जनवरी से शुरू हो रही तीन मैच की सीरीज में रोहित शर्मा टीम इंडिया की कमान संभालेंगे। विराट कोहली की भी टीम में वापसी हुई है। ये दोनों 2022 के टी ट्वेंटी विश्व कप में सेमीफाइनल के बाद पहली बार देश के लिए कोई टी ट्वेंटी मैच खेलेंगे। इस सीरीज के बाद भारत को इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलना है और इसके बाद आईपीएल होगा। आईपीएल खत्म होते ही टी ट्वेंटी विश्व कप शुरू हो जाएगा। ऐसे में रोहित और विराट की वापसी से ये साफ है कि टी ट्वेंटी विश्व कप में इन दोनों खिलाड़ियों का खेलना तय है। अगर ये दोनों फिट रहते हैं तो जून में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप में जरूर खेलेंगे। पिछले एक साल में अधिकतर मौकों पर हार्दिक पांड्या ने भारतीय टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी की है। ऐसा माना जा रहा था कि 2024 टी ट्वेंटी विश्व कप में उन्हीं की अगुवाई में युवा टीम अपना दम दिखाएंगी, लेकिन हार्दिक की चोट ने कहानी पलट दी है। हार्दिक के बाद सूर्य कुमार यादव ने टी ट्वेंटी में टीम इंडिया की कमान संभाली है, लेकिन अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज के बाद वो भी उपलब्ध नहीं है। ऐसे में रोहित और विराट की टी ट्वेंटी टीम में वापसी हुई है।